नमस्कार साथियों, आइए आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को भिन्नों को घटाना सीखते हैं। भिन्नों को घटाने के लिए दो महत्वपूर्ण बिंदुओं को ध्यान में रखना होता है। जो बिंदु मैंने भिन्नों को जोड़ने में बताया था वही पॉइंट आपको भिन्नों को घटाने में भी याद रखना है। क्या याद रखना है कि भिन्नों को घटाने के लिए हर का बराबर होना बहुत ज़रूरी है। जब तक हर बराबर नहीं रहेगा तब तक ये भिन्न घटेगी नहीं, और घटना काम किसका है, अंश का होता है, है ना। तो भिन्न का हर बराबर होने की शर्त होती है और घटना काम होता है अंश का। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसका हर चार है, इसका भी हर चार है, ये पहले से ही बराबर है। जब ये बराबर है तो क्या होगा, अंश जो है वो घट जाएगा। ये पाँच है, ये माइनस है तीन, पाँच माइनस तीन कितना हो जाएगा, दो, है ना। और बटे में कितना है, बटे में चार है, चार है तो इसका भी बटे क्या रहेगा, चार ही रहेगा। दो बटे चार, दो एकन्नम दो, दो दूना चार, एक बटा दो आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। अब इसको देखते हैं, आपको इतना मालूम है कि जब तक हर बराबर नहीं होगा तब तक ये घटेगा नहीं। तो यहाँ पर चार है, इसको भी चार बना दो, बराबर हो जाएगा, तब ये घटेगा। तो इसको चार बनाने के लिए क्या करना होगा, दो से गुणा करना होगा, दो दूना, अब ये चार हुआ तो ऊपर भी दो से गुणा करना होगा, है ना। जब नीचे किया तो ऊपर भी करना पड़ेगा। अब नीचे चार हो गया, यह भी चार हो गया, तो घट करके जो आएगा वो उसके बटे में भी चार रहेगा, है ना। और ये दो पच्चे दस हुआ, दस माइनस तीन, दस माइनस तीन कितना हुआ, सात, सात बटा चार इसका उत्तर हो गया। अब ये देखिए यहाँ पर तीन बटा दो है ना, और चार बटा पाँच है। जैसे इसमें दो को चार बना दिया था, ये बन जा रहा था तो बना दिया, लेकिन इसमें दो को कहेंगे कि भैया तुम पाँच बन जाओ, तो दो का पहाड़ा पड़ने पर पाँच आता ही नहीं है, तो दो पाँच नहीं बनेगा। और पाँच से कहेंगे भैया तुम दो बन जाओ, तो पाँच का पहाड़ा पड़ने पर दो नहीं आता है, तो ये कहेगा कि मैं दो नहीं बनूंगा। तो क्या करना है, है ना। देखिए इसको तिरछा गुणा कर लो, ये यहाँ का पाँच का तिरछे में तीन से पाँच तिया पंद्रह हो गया, है ना। और दो का तिरछे में दो चौक के आठ हो गया, माइनस, ये माइनस का निशान है, माइनस आठ हो गया। और नीचे का नीचे वाले से तिरछा गुणा करके ऊपर रख लिया, नीचे का नीचे वाले से गुणा करके नीचे रख लेंगे, दो पच्चे दस, पंद्रह से हम आठ को निकाल दें, कितना बचेगा, सात बचेगा, है ना, बटे कितना दस, सात बटे दस इसका उत्तर हो जाएगा। तो भिन्नों को घटाने के लिए इन दो पॉइंट को ध्यान में रखना, क्या कि हर को बराबर करने की शर्त होती है और घटना काम होता है अंश का। वैसे ही भिन्नों को जोड़ने में भी हर को बराबर करने की शर्त होती थी, जुड़ना काम होता था अंश का।